नापतुल की पाटशाला में आपका स्वागत है आज हम डेमोंस्रेट करने वाले हैं पैन कैमरा की ये प्रड़क्ट जब आपके घर आएगा तो आपको इसमें एक पैन मिलेगा जिसमें कैमरा इन बिल्ट है उसी के साथ में आपको एक अड़ाप्टिक चार्जर मिलेगा जिससे आप इस पैन कैमरा को चार्ज कर सकते हैं दिखने के लिए तो ये पैन बहुत ही साधारन है पर इसकी सबसे बड़ी USB इसका स्पाई कैमरा है पैन कैमरा को इस्तिमाल करने के लिए आपको सबसे पहले से चार्ज करना है तकरीबन तीन घंटे के लिए जो आपको USB वायर दी गई है वो यहाँ पर फिट इन हो जाएगी और दूसरी एंड आपके लापटॉप में जाएगी जैसी ही आप कनेक करेंगे इसमें एक रेड लाइट ब्लिंक होना शुरू हो जाएगी जब तक लाइट ब्लिंक हो रही है मतलब आपका पैन कैमरा चार्ज हो रहा है जब इसमें रेड लाइट ब्लिंक होना बंध हो जाए और सॉलिड हो जाए इसका मतलब यह है कि आपका pen camera चार्ज हो चुका है तीन घंटे तक इसे चार्ज होने दीजिए उसी की नीचे आपको एक slot दिया गया है जहां पर आप memory card इंसर्ट कर सकते हैं memory card आप 16 GB तक expandable यूज़ कर सकते हैं pen camera चलाने के लिए आपको एक memory card लगेगा धियान रखे कि memory card को आपको इसी direction में डालना है अगर आपने उटी direction में डाला तो आपका memory card अंदर जाएगा ही नहीं और अकर चला भी गया तो कोई भी recording नहीं होगी कुछ इस प्रकार आपका memory card अंदर जाने के बाद दिखेगा अब आपको बताऊंगी कि pen camera को operate कैसे करना है आपको इस button को 3 second के लिए press करके रखना है जैसे आप देख सकते हैं ये green light on हो चुकी है इसका मतलब आपका pen camera की recording शुरू हो चुकी है recording बंद करने के लिए आप अपने on off button को off कर दीजी जब off करेंगे तो red light आजाएगी यानि recording बंद हो चुकी है record की हुई सारी videos आपको जिस तरह से अपने अपने camera को charge किया था उसी तरीके से USB से connect करके laptop को connect कर दीजी my computer में जाएंगे तो आपको my computer में USB वाला section मिलेगा USB section में आपको आपकी सारी की सारी videos बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे तो देखा आपने यह जो pen camera है दिखने में तो बिलकुल एक normal pen लगता है पर actually में यह एक spy camera है जिसे use करना बहुत जादा easy है नापतोल की और प्रड़क्स की जानकारी के लिए like, subscribe and share